बहुत अच्छा लगा कि वो बहुत खुश हुए ये मूर्ती रेके और उन्होंने ये पूचा कि पुचा कि पुचायत में बहुत काम हुआ है, हमने बहुत काम हुआ है, एक विकास की जो आंदी आई थी वो ये तीन साल के बाद ही हमें दिखिया, दरवाइस पहले इतने काम नहीं होते थे, तो आज अब बहुत कुछ है कि हमारे देवता, हमारे बगवान हमारे गाहों में आए है मुझे लगा कि एक ऐसे परदान में नतरी मिलना बहुत मुश्कल है, इमानदार और डाइनामिक परस्नेलिटी वाले मैं मतें बहुत बड़ा फैनून का, जो मैंने तीस साल पहले डिवल्मेंट नहीं देखी, इस गाउं में अपने गाउं में वीरफुर में, वो साड़े तीन साल में वहां देख लिया, मुझे नहीं लगा पहले कभी इतनी डिवल्मेंट हुई जितनी अभी वहां पर हो रह में अभान अमारे गाउं में आये में अभान अमारे गाउं में आये मुझे लगा कि एक ऐसे परदानमेंटरी मिलना बहुत मुश्कल है, इमानदार और डाइनामिक परस्टनेलिटी वाले मैं मतें बहुत बड़ा फैनून का, जो मैंने 30 साल पहले डिवल्मेंट नहीं देखी, इस गाउं में अपने गाउं में वीरपर में, वो साड़े तीन साल में वहां देख लिया, मुझे नहीं लगा पहले कभी इतनी डिवल्मेंट होई जितनी अभी वहां पर हो रही है हमें बहुत अच्छा लगा कि वह बहुत खुश हुए ये मूर्ती रेके, और उन्होंने ये पूछा कि पुछा कि पुछायत में बहुत काम हुआ है, हमने बहुत काम हुआ है, इतनी एक विकास की जो आन्दी आई थी, वो ये तीन साल के बाद ही हमें दिखिया, पहले इत हुआ है, इस मुझे लगा कि एक ऐसे परधानमेंतरी मिलना बहुत मुछकल है, इमानदार और डाइनामिक परस्नेलिटी वाले, मैं मते बहुत बड़ा फैन हूँ उनका, जो मैंने 30 साल पहले डिवेलमेंट नी देखी, इस गाउं में, अपने गाउं में, वीरभर में, वो साड़े तीन साल में वहां देख लिया, मुझे नी लगा पहले कभी इतनी डिवेलमेंट हुई, जितनी अभी वहां पर हो रही है, हमें बहुत अच्छा लगा, वह बहुत खुश हुए है, ये मूर्ती रेके, और और उनने पुछा कि पुछा कि पुचायत में बहुत काम ह हुआ है, इतनी एक विकास की जो आंधी आई थी है, वो ये तीन साल के बाद ही हमें दिखिया, और वाइस पहले इतने काम नहीं होते थे, तो आज अब बहुत खुश है कि हमारे देवता, हमारे बगवान, हमारे गाम है.